लोकसभा चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है। इसी बीच जिला प्रशासन ने प्रत्याशियों के प्रचार के दौरान सभा, रैली सहित अन्य आयोजन में उपयोग होने वाली सामग्री या प्रचार खर्च के रेट तय कर दिए हैं। चाय, पानी, नाश्ता से लेकर प्रचार सामग्री, बैनर, पोस्टर, विज्ञापन, वाईफाई, होटल तक में होने वाला खर्च प्रत्याशी के खाते में जुड़ेगा। प्रत्याशी चुनाव पर अधिकतम पंचानवे लाख रुपए तक खर्च कर सकते हैं। देखिए ये खास रिपोर्ट।
चुनाव के दौरान प्रत्याशियों द्वारा किए जाने वाले खर्च पर भारत निर्वाचन आयोग की सख्त मॉनिटरिंग रहती है। निर्धारित राशि से अधिक खर्च करने पर आयोग उस प्रत्याशी का चुनाव शून्य भी कर सकता है। लोकसभा चुनाव के लिए आयोग ने प्रत्येक उम्मीदवार के लिए पंचानवे लाख की खर्च सीमा तय की है। स्थानीय निर्वाचन ने भी शहर के मुताबिक चुनाव प्रचार और अन्य मद में लगने वाले आइटम की दर तय कर दी है। रेट लिस्ट के मुताबिक उम्मीदवार ने मतदाता या कार्यकर्ता को चुनाव प्रचार में सामान्य सब्जी पूड़ी खिलाई तो प्रत्याशी के खाते में चालीस रुपए और शुद्ध घी के दाल बाफले खिलाए तो एक सौ पचास रुपए जुड़ेंगे। वहीं ढोल और ढपली के चार सौ रुपए जुड़ेंगे। व्हाट्सएप मैसेज खर्च बीस पैसे प्रति मैसेज जुड़ेगा। प्रत्याशी ने व्हाट्सएप पर चुनाव प्रचार संबंधी मैसेज भेजे तो एक लाख मैसेज तक प्रति मैसेज बीस पैसे, वॉइस कॉल के छब्बीस पैसे लगेंगे। इसमें अठारह प्रतिशत जीएसटी भी जुड़ेगा। इस बार चुनाव गर्मी में होना है, ऐसे में प्रत्याशियों का बड़ा खर्च इससे बचाने का होगा ताकि मतदाता परेशान न हो। तय सूची के मुताबिक पंखा पचास रुपए, सीलिंग फैन सौ रुपए, कूलर बड़ा पाँच सौ रुपए, टावर एसी पंद्रह सौ रुपए में पड़ेगा। प्रत्याशी पर या सभा में पुष्प वर्षा की तो सात सौ से पंद्रह सौ रुपए तक जुड़ सकते हैं। सभा में पौधे गमले रखे तो उसका भी पैसा प्रत्याशी के खर्च में जुड़ेगा। इसी तरह गदा भेंट की तो पचास से सौ रुपए, मोतियों की माला बीस रुपए में और किसी बड़े नेता का मुखौटा लगाया तो प्रति मुखौटा पांच रुपए का होगा। कलेक्टर आशीष सिंह ने मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि चुनाव खर्च पर निगरानी रखने के लिए शैडो रजिस्टर के साथ ही वीडियो सर्विलांस टीम उम्मीदवार के साथ रहेगी जो हर गतिविधि को रिकॉर्ड करेगी, जिसके माध्यम से खर्च का आकलन किया जाएगा।
देखिए, जितने भी आइटम्स लगते हैं चुनावी प्रचार में और सभाओं में, उन सभी के दरें निर्धारित हुई हैं और उस हेतु एक बैठक भी सभी पार्टी के लोगों के साथ में आयोजित करी गई थी। इसमें बहुत ही इलेक्शन कमीशन की पारदर्शी और बड़ी एक उन्होंने जो गाइडलाइंस दे रखी है, बड़ी स्पष्ट गाइडलाइन है, जिसमें किस तरीके से एक शेडो रजिस्टर बनता है जो जितने भी उनके द्वारा खर्चे हो रहे हैं उसका एक लेखा जोखा यहाँ पर भी रखा जाता है कार्यालय में। सभी कार्यक्रमों की वीडियोग्राफी होती है, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होता है और बाद में उसका मिलान किया जाता है और मिलान के आधार पर नोटिस भी दिया जाता है। इसके साथ साथ जो एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर हैं वो भी आते हैं, हमारे यहाँ से भी एडिशनल एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर्स बनते हैं। तो बड़ी ही पारदर्शी व्यवस्था है और उस हेतु प्रॉपर ट्रेनिंग भी दे दी गई है, जो इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइंस है उनका पूर्णतः पालन सुनिश्चित कराया जाएगा।
हालांकि चुनाव आयोग कितनी भी सख्ती कर ले, चुनाव मैदान में उतरे उम्मीदवार निर्धारित राशि से अधिक ही खर्च करते हैं। विधानसभा चुनाव में ही एक उम्मीदवार करोड़ों रुपए खर्च कर देता है। ऐसे में लोकसभा उम्मीदवार पंचानवे लाख में चुनाव पूरा कर ले, यह संभव नजर नहीं आता। Bureau report, MP news, Indore.